फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel IQ mentor में। दोस्तों, आज हम लेकर के आए हैं उन महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला जो आप किसी भी वनडे एग्जाम्स में जो आप देते हैं, ये क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ करते हैं, आपके हर एक प्रतियोगी परीक्षा में पूछा जाता है। चाहे आप सीजीएल दे रहे हो, चाहे आप सीएचएसएल दे रहे हो, चाहे आप एमटीएस दे रहे हो, या फिर आप कोई टीचिंग एग्जाम जैसे D triple S B, state TET, ये सब एग्जाम दे रहे हैं, इन सारे एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ तक कि आपके सुपर टेट में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इन जो प्रश्नों की श्रृंखला है इनको ज़रूर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा। आप I am sure आप इसको पढ़ने के बाद, याद करने के बाद आप एग्जाम में आग लगा करके आएंगे, कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटेगा नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पहला सवाल है हमारा, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तो 1350 ग्राम का हुआ करता है। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? वो है लोहा। फिर तीसरा दोस्तों, किण्वन का उदाहरण है। किण्वन का उदाहरण क्या है? ऑप्शन कुछ भी दे देगा, ऑप्शन जो भी देगा उनमें से ये ऑप्शन जो होंगे वही आपके सही जवाब होंगे। जैसे दूध का खट्टा होना किण्वन का उदाहरण है, खाने की खाने की ब्रेड का बनना किण्वन का उदाहरण है, गीले आटे का खट्टा होना किण्वन का उदाहरण है। ये किण्वन जो हम पढ़ बार बार बोल रहे हैं शब्द, ये किण्वन है क्या चीज़? तो दोस्तों किण्वन एक जैव रासायनिक क्रिया हुआ करती है। इसमें जटिल कार्बनिक यौगिक को सूक्ष्म जीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित किया जाता है। इस क्रिया में ऑक्सीजन की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती है और ख़ासकर किण्वन का प्रयोग हम लोग अल्कोहल या फिर शराब बनाने में प्रयोग किया करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा आहार मानव शरीर में पाए <clears throat> मानव शरीर में नए ऊतकों की वृद्धि के लिए पोषक तत्व प्रदान करता है? तो वो है आहार, ये पनीर है, वो आहार का नाम है पनीर। फिर पांचवा हमारा आता है, निम्न में से कौन एक उड़ने वाली छिपकली है? तो उड़ने वाली छिपकली को दोस्तों हम लोग ड्रैको बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, ये है ड्रैको, हम आपको दिखाते हैं ड्रैको की फोटो। तो ये रही आपकी उड़ने वाली छिपकली जो आप अपने स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। इसके उड़ने का तरीका ये है, इसके चारों तरफ पंख हुआ करते हैं और इसको हम लोग ड्रैको के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों ये जो ड्रैको छिपकली है इसको हम लोग उड़ने वाली छिपकली के नाम से या फ्लाइंग ड्रैगन के नाम से भी हम लोग इसको जानते हैं, या फिर ग्लाइडिंग लिजर्ड भी इनको हम बोला करते हैं। ये खासकर जो हमारे फिलीपींस और बोर्नियो के ईस्ट में पाए जाते हैं, फिलीपींस और बोर्नियो के ईस्ट में पाए जाएंगे। वहीं साउथ ईस्ट एशिया में तथा भारत के दक्षिणी भाग में ज़मीन से लगभग 100 फीट ऊंचाई पर रहते हैं। मतलब ये साउथ ईस्ट एशिया में मिलेंगे, भारत के साउथर्न पार्ट में मिलेंगे, और ये ये ग्राउंड फ्लोर से लगभग 100 फीट ऊंचाई पे रहा करते हैं।
तो इसी के साथ दोस्तों हम आगे बढ़ घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो दोस्तों वो सांप है किंग कोबरा। किंग कोबरा को हम लोग नाग देवता के नाम से भारत में जाना करते हैं। ये किंग कोबरा की फोटो है, आपकी स्क्रीन पे आप नजर आ रही होगी, ठीक है। तो समझ उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा आपको। जो किंग कोबरा होता है इसकी जो एवरेज ऊंचाई होती है वो लगभग पाँच से पाँच दशमलव छः मीटर तक रहती है और पाँच दशमलव छः मीटर से होकर लगभग बीस फीट तक इसकी ऊंचाई हो सकती है, ठीक है। और ये जो बाकी जो आम सांप होते हैं, जो बा जो बाकी आप आम स्नेक देखते हैं, उन बाकी स्नेकों से ये लगभग सत्रह गुना जहरीले हुआ करते हैं। और ये खासकर साउथ चाइना में, साउथ एशिया में और भारत के जितने भी रेन फॉरेस्ट हैं और भारत के जितने भी मैदानी हिस्से हैं वहाँ पे ये खासकर पाए जाते हैं किंग कोबरा। हाँ, इनके जो रंग होते हैं वो क्षेत्र के हिसाब से अलग-अलग हो सकते हैं, वेरी कर सकते हैं, लेकिन क्या हो गया, ये जो पाए जाते हैं ये बाकी आम सांपों से सत्रह गुना ज़्यादा जहरीले होते हैं। फिर भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली कौन सी है? तो आपका जो उत्तर होगा वो व्हेल मछली और शार्क मछली। दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? तो दाल में सबसे ज़्यादा दोस्तों प्रोटीन पाया जाता है। देसी घी में सुगंध क्यों आती है? तो देसी घी में जो सुगंध आ रही है आपकी डाई एसिटिल के कारण आया करती है। इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होता है? तो दोस्तों वो है लाल रंग। लाल रंग इस वजह से होता है क्योंकि लाल रंग की जो वेवलेंथ है, तरंग दैर्ध्य है, वो सब सबसे ज़्यादा हुआ करती है और इसकी जो तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ है वो लगभग 700 से 635 नैनोमीटर में पाई जाती है। इसीलिए ये ज़्यादा डेविएट नहीं होती है, ज़्यादा बिखरती नहीं है। ना बिखरने के कारण इसीलिए जो हम लोग कार में, व्हीकल्स में जो बैक लाइट होती है उसको हम लोग लाल रंग से लगाते हैं। ब्रेक लगाने का जो सिंबल है वो लाल रंग का होता है। वहीं रेलवे क्रॉसिंग पे जो ट्रेनें हैं, ट्रेनों को रोकने के लिए लाल रंग का ये सिग्नल इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि लाल रंग ऐसा होता है ज़रा डेविएट नहीं होता। आप ठंड में या कोहरे में कितना भी रहे तो भी ये दूर से ये लाल रंग आपको दिख जाता है। फिर दोस्तों कहता है पक्की सड़क बनाने की विधि कहाँ विकसित हुई है? तो सब सर्वाधिक जो सबसे पहले विकसित हुई थी वो थी स्कॉटलैंड में। और पतंग उड़ाने की कला सर्वप्रथम जो विकसित करने वाला देश था वो है चीन, ठीक है दोस्तों। फिर नेक्स्ट है पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ क्या है? तो वो है आंदोलन। पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण क्या था? तो वो था तार्किकवाद और मानवाद। फिर दोस्तों हमारा नेक्स्ट आता है पुनर्जागरण काल में चित्रकला के जनक किसे माना जाता है? तो वो हम लोग जियोटो को मानते हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि पुनर्जागरण के संस्थापक किसको माना जाता है, तब होगा पेट्रोर्क आपका आंसर।
और दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे सामने देख पा रहे हैं जियाटो साहब की फोटो। जियाटो डी बॉन्ड इनका पूरा नाम है, इनको हम लोग फादर ऑफ रेजोनेंस पेंटिंग के नाम से भी जानते हैं। फिर नेक्स्ट आता है हमारा दोस्तों कि भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है, तो 22 भागों में हमारा संविधान विभाजित है। केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारों के संबंध में कौन राय देता है, तो ये देने का काम होता है वित्त आयोग का, यानी कि फाइनेंस फाइनेंस कमीशन का। और इसका जो उल्लेख है हमारे संविधान के आर्टिकल 280 में इसका उल्लेख किया गया है और इसका गठन जो हुआ है वो 22 नवंबर 1951 में हुआ है। नेक्स्ट है किस तरह के भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है या किस तरह से भारत के नागरिकता हम बन सकते हैं, सिटीजन ऑफ इंडिया बन सकते हैं। तो पहला चीज़ है आपका जन्म भारत में हुआ हो, या आप वंशानुगत भारत के हो, या फिर आप पे भारत देश में आकर के आपका पंजीकरण किया गया हो। भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया है, तो भारतीय संविधान ने लोकतांत्रिक गणतंत्र को अपनाया है। मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है, तो मंत्री परिषद का अध्यक्ष दोस्तों प्रधानमंत्री हुआ करता है। फिर क्वेश्चन नंबर 21 आपसे कह रहा है कि वर्ष 2000-2005 की अवधि में वन क्षेत्र का सर्वाधिक ह्रास कहाँ देखा गया, तो वो कौन सा देश है, तो वो देश है दोस्तों इंडोनेशिया। ठीक है, फिर आता है दक्षिण अमेरिका के शीतोष्ण घास स्थलों को क्या कहते हैं, तो उनको हम लोग पैम्पा बोला करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है, तो जॉर्डन और इजराइल के मध्य दोस्तों ये मृत सागर। दोस्तों ये आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे जॉर्डन और इजराइल का ये मैप है। जॉर्डन इजराइल के बीच में ये जो आपको सागर दिख रहा है यही है हमारा मृत सागर। इसको हम लोग सॉल्ट लेक ऑफ एशिया के नाम से भी जानते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा हमारा जॉर्डन रिफ्ट वैली में पड़ता है और ये जॉर्डन नदी का मेन सहायक नहर है या नदी बोला जाता है और ये इजराइल और जॉर्डन के बीच में है। ये फिर से आपको मैप दिखाई दे रहा हूँ, ये इजराइल और जॉर्डन के बीच में है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है दोस्तों सारगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है, तो दोस्तों ये अटलांटिक महासागर में स्थित है और ये धरती का सबसे अनोखा सागर है। और इस सागर की खास बात यह है कि इसका कोई किनारा नहीं है। सारगासो की पिक आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये देखिए उसके ऊपर ये घास जमी हुई है, सारगासो घास जमी हुई है जो आप देख पा रहे हैं। इस सारगासो घास के कारण ही इस सागर, इस सागर का नाम रखा गया है सारगासो। और इसके सतह पे घास को तैरते हुए देखा जा सकता है। और फिजिकल मैप को अगर हम देखें तो इस सागर में अथाह जल का भंडार है, कहीं से भी ये ज़मीन को टच नहीं करता है। वहीं पे अगर हम लोग क्या करें, नॉर्थ में या उत्तर अटलांटिक ओशन की तरफ के गल्फ ऑफ स्ट्रीम के वेस्ट में और कैनरी करंट के ईस्ट में यह सारगासो सागर स्थित है और इसी सागर के समीप सबसे रहस्यमयी बारमूडा ट्रायंगल स्थित है। ये देखिए, आप समझ देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन पे सारगासो सागर, ये रहा हमारा सारगासो सागर। यह उत्तरी अटलांटिक ओशन के जो गल्फ ऑफ स्ट्रीम है उसके पश्चिम में और कैनरी करंट के पूरब में यानी ईस्ट में ये स्थित है। ठीक है दोस्तों, देन नेक्स्ट है दोस्तों, रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? तो वो है अटलांटिक महासागर की। ये फ्रांस के वेस्ट में, फ्रांस के वेस्ट में बिस्की की खाड़ी अंध महासागर की प्रमुख धारा है। इसे हम hot current of Atlantic Ocean के नाम से भी जाना करते हैं। देन हमारा नेक्स्ट आता है रेनेल जलधारा किस महासागर की जलधारा है? तो रेनेल जलधारा ये अटलांटिक महासागर में की जलधारा है। देन नेक्स्ट है हमारा गल्फ स्ट्रीम धारा की उत्पत्ति कहाँ से होती है? तो वो है मैक्सिको की खाड़ी से। यह नॉर्दर्न अंध महासागर में प्रवाहित होने वाली गर्म पानी की एक प्रमुख धारा है। यह गल्फ स्ट्रीम नॉर्थ अमेरिका के पूर्वी तट तथा यूरोप के वेस्टर्न तट के तापमान को बढ़ा दिया करता। द नेक्स्ट हमारा दोस्तों कि दैनिक ज्वार भाटा के मध्य समयांतर क्या होता है? तो 24 घंटे बावन मिनट का होता है। गंगा नदी में डेलुआ किस प्रकार होता है? तो ये चापाकार में होता है। वहीं ह्वांग हो नदी किस में गिरती है? तो ह्वांग हो नदी हमारा पीला सागर में गिरा करती है। दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे पीले येलो सागर को, पीले सागर को, ठीक है। ये जो येलो सागर है ये पूर्वी चीन सागर के उत्तरी भाग का नाम है, जो स्वयं प्रशांत महासागर का एक हिस्सा है। यह चीन की मुख्य भूमि और उत्तर कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया के बीच में ये स्थित स्थान है। ठीक है दोस्तों, और भी मैपिंग हम लोग देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा साउथ कोरिया और ये जो बीच में हमारा ये मैप दिख रहा है, ये मैप ही हमारा येलो सी है। इधर ये हम देख रहे हैं तो ये चाइना का भूभाग है। उसके अलावा हम नेक्स्ट मैप को अगर हम नोटिस करें ध्यान से तो ये देखिए ये चाइना है हमारा इधर राइट साइड में, ये जो आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं लेफ्ट साइड में चाइना है और इधर राइट साइड में साउथ कोरिया है। इस नॉर्थ चाइना और साउथ कोरिया के बीच में ये हमारा येलो सी पड़ता है। द नेक्स्ट है दोस्तों, चीन का शोक किस नदी के लिए प्रयोग किया जाता है? तो चीन का शोक जो है हमारा वो हुआंग हो नदी को ही हम बोलते हैं। वहीं वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? तो वो होता है डी ओ सी, कैपिटल लेटर में लिखा होता है। टास्क बार कहाँ होता है? तो स्क्रीन के बॉटम पर हुआ करता है। कौन सा एक विटामिन अमरूद में प्रचुरता से मिलता है? तो अमरूद में हमें मिलता है विटामिन सी सर्वाधिक मात्रा में मिलता है। वहीं पे अगर हम लोग नेक्स्ट देखें तो चौंतीसवां है, भारत के संविधान में किस अनुसूची में वे तीन सूचियां हैं जो संघ और राज्य की बीच शक्तियों का विभाजन करती है? तो वो है सातवीं अनुसूची। देन दोस्तों ये पैंतीसवां वाला थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, दरअसल यहाँ कुछ और होना था। होना सवाल ये था कि अगला एशियन गेम कब होगा? तो अगला एशियन गेम जो हम हमारा होगा वो 10 सितंबर 2020 बीस को होगा, है दो दस सितंबर 2020 को होने वाला है, हांगचाऊ में होगा। हांगचाऊ कहाँ पे है? ये चाइना का एक सिटी है। वहीं पे हमारा नेक्स्ट आता है हमारा सिग मैनोमीटर, इसे क्या नापा जाता है? तो वो है हमारा रक्तदाब यानी कि ब्लड प्रेशर। वहीं सैंतीसवां क्या कहता है, महान लॉन टेनिस खिलाड़ी है ना बॉर्न बर्ग किस देश का है? तो बॉर्न बर्ग जो है वो टेनिस खिलाड़ी, वो हमारे स्वीडन के रहने वाले। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा अड़तीसवां, किस मशहूर खिलाड़ी का नाम गुगा है? तो वो है गीत सेठी। उनतालीसवां कहता है किस महिला खिलाड़ी ने वर्ष 2015 के दौरान तीन ग्रैंड स्लैम जीते थे? तो वो है सेरेना विलियम्स, यूएसए के रहने वाली हैं। चालीसवां कहता है किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की सामान्य समय समयावधि कितनी होती है? तो वो लगभग 90 मिनट्स तक खेला जाता है, यही उसकी समयावधि होती है। वहीं दलदली भूमि यानी कि जो मार्शी एरिया है, मार्शी एरिया में कौन सी गैस निकलती है दोस्तों? तो मार्शी एरिया में आप सब जानते हैं मीथेन निकला करती है। मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट आती है? तो वो है लैक्टिक एसिड यानी लैक्टिक अम्ल। और अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टॉर्टरिक एसिड यानी कि टॉर्टरिक अम्ल मिलता है हमको। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? यानी study of disease of cancer organology are called organology. Forty fifth हमारा कहता है मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है? तो वो है तंत्रिका कोशिका। दांत मुख्य रूप से किस पदार्थ के बने होते हैं? तो वो होता है डेंटाइन के। किंतु जंती जंतु की आकृति पैर की चप्पल के समान होती है, कौन सा ऐसा जंतु है? तो उसका नाम है पैरामीशियम। वही केचुए की कितनी आंखें होती हैं, अक्सर पूछा जाता है फंसाने के लिए। इसमें एक ऑप्शन में आपको वन टू थ्री फोर दे देगा, फिफ्थ ऑप्शन दे देगा none of these N O T, ठीक है दोस्तों, या फिर नन ऑफ the above लिख करके दे देगा। तो केचुए कितनी आंख होती है, कभी कंफ्यूज नहीं होइएगा, केचुए की एक भी आंखें नहीं होती है। ये आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। वहीं गाजर किस विटामिन से समृद्ध स्रोत होता है? तो गाजर में सर्वाधिक मात्रा में विटामिन ए पूछा पाया जाता है। अंतिम और आखिरी सवाल हमारा कहता है निम्न से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पाया जाता है? तो ऑप्शन कुछ भी आपको दे देगा, अगर उसमें से चावल अगर आपका ऑप्शन है तो उसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है। प्रोटीन है आपका दूध है, अंडा है, मांस मछली है, इन सब में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। आप दाल खाते हैं, दाल में सर्वाधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। हर बार हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं ये सवाल, कोई भी आप एग्जाम दे दो तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा सबसे, और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा हमारे चैनल को, ताकि हम ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियोस, महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपके लिए लेकर के आते रहें। चाहे आप कोई भी एसएससी का एग्जाम दे रहे हो, सीडीएस दे रहे हो, एनडीए दे रहे हो, या फिर आप टीचिंग एग्जाम जैसे D triple S B, C TET, S TET, इस तरीके या केवीएस का भी एग्जाम दे रहे हो, तो हम सारे एग्जाम्स को कवर कराते हैं with important topic, important video lectures, हर एक क्वेश्चन और प्रैक्टिस सेट के साथ। तो वीडियो हमारे साथ बनिए, जुड़िए, वीडियो के साथ हमेशा अंत तक बने रहिएगा। हर एक वीडियो में हमारे हर वीडियो में आपको एक अलग ही चीज़ें मिलेगी, अलग ही लेवल का जानने को आपको मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। इसी साथ मैं अलविदा लेता हूँ दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। गुड बाय दोस्तों।